हाय गुड आज penne sauce pasta बनाने के लिए सबसे पहले हम पानी में नमक और थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डाल के पास्ता को बॉईल करेंगे। इसको पूरा बॉईल नहीं करना है, लगभग 80-90 परसेंट करें, बाकी रहने दें, जिसको हम सॉस में पकाएँगे। इस पास्ता को ड्रेन कर लें और जो पानी है इसको रख लें, फेंकना नहीं है, आगे यूज़ करेंगे। एक पैन में थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डालकर बारीक कटा हुआ लहसुन इसमें डालिए और इसको भूनना है। इसको भी ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए और इसको ब्राउन नहीं करना है। हल्की आंच पे इसे धीरे धीरे भूनिए। इसी में अब बारीक कटा हुआ प्याज डालकर भूनना है। इसका भी हमने बस कच्चापन दूर करना है, ज़्यादा नहीं पकाना, इसका रंग नहीं चेंज करना। इसमें स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च डालकर मिक्स कर लें। थोड़ी सी प्योरी डालें जो कि हमने टमाटर काट कर मिक्सी में पीस लिया। इस टमाटर प्योरी को काफ़ी देर पकाना है ताकि इसका कलर भी अच्छा हो जाए और टमाटर अच्छे से पक जाए। ये स्टेज इंपॉर्टेंट है, टमाटर अच्छे से पकाने हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग काली मिर्च डाल लीजिए। अब इसमें Amul butter डालकर भूनना है। इस बटर से टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और जो भुने हुए मसाला है इसका कलर भी बहुत अच्छा हो जाएगा। धीरे धीरे भूनिए। Amul butter डालने के बाद इसमें ऑरिगेनो और मिक्स्ड हर्ब्स डाल लीजिए। जितना आपको पसंद है उतना अपनी पसंद के अनुसार इसमें डाल लीजिए। इसको मिक्स कर लें। अब इसी मसाले में रेड चिली फ्लेक्स डाल लीजिए, जितना आपको पसंद हो।
सारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। इसमें थोड़ी सी टोमेटो केचप डालनी है ताकि ये सॉस थोड़ा सा खट्टी मीठी हो जाए। इसमें कॉर्न डाल लीजिए, फ्रोज़न कॉर्न है फ्रोज़न डाल लीजिए, फ्रेश कॉर्न है फ्रेश कॉर्न को तो पकने में थोड़ा टाइम लगेगा, इसको पकने दें। जो वेजिटेबल्स अवेलेबल हैं उसे डाल दीजिए, देखने में भी अच्छे लगते हैं और टेस्ट भी बढ़ेगा। अब इसमें बॉईल किया हुआ penne pasta डालना है और अच्छे से चला के इसको मसाले के साथ, इसको सॉस के साथ मिक्स कर लें। इसमें वही पानी जो थोड़ा सा हमने बचा के रखा था वो डाल के पकने दें ताकि जो मसाले हैं, जो सॉस है वो इस penne pasta में मिक्स हो जाए। हम इंडियंस को थोड़ा ज़्यादा मशी, थोड़ा ज़्यादा गला हुआ पसंद है तो इसको थोड़ी देर और पकने दें। इसमें रेड पेपर, येलो पेपर डाल दें, जिसे हम कॉमनली कहते हैं लाल पीली। इसे पकने दें। जब ये थोड़ा थोड़ा पकने लग, पता लगे कि थोड़ा पक गल गई है, तो अब हम इसमें अपना अमूल की फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे। क्रीम में कंजूसी नहीं करनी, चीज़ में कंजूसी नहीं करनी, अमूल का है, अच्छे से डालिए, क्रीमी बनेगी, टेस्ट भी बढ़ेगा और सबको पसंद आएगी। इसको थोड़ी देर और पकने दें। ये देखिए हमारा penne pasta रेडी है, कितना अच्छा लग रहा है। इसको एक बाउल में डाल लें। इस बाउल के ऊपर फिर से हम अमूल का प्रोसेस चीज़ डालेंगे, उसको ग्रेट करके अच्छे से कवर कर लें। जितना ज़्यादा क्रीमी चाहिए उतना ज़्यादा आप इसमें प्रोसेस चीज़ डाल लें। इस बोल को एक दो मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लें ताकि जो ये चीज़ है वो मेल्ट हो जाए। हमारा पास्ता तैयार है, प्लेट में सर्व कीजिए।